उत्तर प्रदेश में विपक्ष की राजनीति इस समय आपसी सिर फुटौवल में लगी हुई है। यूपी चुनाव में हार के लिए सभी एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराने में जुटे हुए हैं। एक तरफ समाजवादी पार्टी की सरकार न बनने पर mayawati को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ mayawati सीधे akhilesh yadav पर पलटवार कर रही हैं। साथ ही कांग्रेस प्रदेश में विपक्ष की ऐसी स्थिति के लिए सपा और बीएसपी पर हमलावर है। समाजवादी पार्टी के भीतर शिवपाल यादव, आजम खान और अन्य गुटों के बीच अपनी समस्याएं हैं। इन मसलों के बीच पिछले दो दिनों से akhilesh yadav और mayawati के बीच चल रही जुबानी लड़ाई रोचक हो गई है। akhilesh yadav की ओर से mayawati को राष्ट्रपति बनाए जाने वाले बयान से शुरू हुआ विवाद अब akhilesh yadav के मुख्यमंत्री न बन पाने पर पहुंच गया है। mayawati ने सिलसिलेवार ट्वीट करते हुए akhilesh yadav पर करारा हमला बोला है। उन्होंने akhilesh yadav की यूपी चुनाव 2022 में करारी हार पर तंज कसा है। mayawati ने कहा कि समाजवादी पार्टी के मुखिया उत्तर प्रदेश में मुस्लिम और यादव समाज का पूरा वोट लेकर कई कई पार्टियों के साथ गठबंधन करके भी अपने मुख्यमंत्री बनने का सपना पूरा नहीं कर पाए। वे दूसरों को प्रधानमंत्री बनने का सपना कैसे पूरा कर सकते हैं। दरअसल mayawati का बयान akhilesh yadav के बयान पर पलटवार है। ये पूरा मामला बुधवार को शुरू हुआ था, जब akhilesh yadav ने एक कार्यक्रम में कहा कि बीजेपी ने बीएसपी का वोट तो हासिल कर लिया, क्या अब mayawati को वे राष्ट्रपति बनाएंगे। akhilesh yadav के इसी बयान के बाद विवाद की शुरुआत हुई। बीजेपी की ओर से इस पर बड़े स्तर पर तो कोई प्रतिक्रिया नहीं आई, लेकिन mayawati सामने आ गई। उन्होंने अखिलेश के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि मैं यूपी के CM या देश के PM बनने का सपना देख सकती हूं, लेकिन राष्ट्रपति बनने का नहीं। उन्होंने सपा को बीजेपी की प्रदेश में जीत के लिए जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि सपा मुझे राष्ट्रपति बनने का सपना देख रही है ताकि यूपी CM पद के रास्ते से मैं हट जाऊं। mayawati के इस पलटवार के बाद एक बार फिर akhilesh yadav सामने आए और उन्होंने जवाब दिया। mayawati के प्रधानमंत्री बनने के सपने वाले बयान पर अखिलेश ने कहा कि मैं खुश हूं, मैं भी यही चाहता हूं। पिछले चुनाव में इसी को लेकर गठबंधन किया था, अगर गठबंधन जारी रहता तो बीएसपी और डॉक्टर अंबेडकर के अनुयायी देख सकते थे कौन प्रधानमंत्री बनता। akhilesh yadav के बयान के बाद एक बार फिर mayawati ने जवाबी हमला बोला। उन्होंने यूपी चुनाव में अखिलेश की हार और पार्टी के प्रदर्शन पर आईना दिखा दिया। mayawati ने लोकसभा चुनाव 2019 के दौरान सपा से हुए गठबंधन के बाद चुनावी परिणाम की भी याद दिलाई। उन्होंने कहा कि पिछले लोकसभा चुनाव में बीएसपी से गठबंधन करके भी अखिलेश खुद पांच सीटें ही जीत सके थे, फिर भी वे बीएसपी प्रमुख को PM कैसे बना पाएंगे, इसलिए उन्हें ऐसे बचकाने बयान देने बंद कर देने चाहिए। साथ ही mayawati ने कहा कि मैं यूपी की मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बनूं या ना बनूं, लेकिन मैं अपने कमजोर और उपेक्षित वर्ग के हितों में देश का राष्ट्रपति कतई नहीं बन सकती। साथ ही अखिलेश को चुनौती देते हुए उन्होंने कहा कि अब प्रदेश में सपा का CM बनने का सपना कभी भी पूरा नहीं हो सकता है। Desk report, DK news.